अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Aaisha's cake delight. आज हम बनाएंगे gym trainer theme cake. Fitness lover, gym lover, इन सब के लिए हम इस cake को बना सकते हैं।
हैं।
इस तरह के नए नए cake ideas देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं।
दबाएँ।
परफेक्ट वन के जी cake बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 300 ग्राम प्रीमिक्स लिया है, 15 ग्राम ऑयल और 180 ग्राम पानी को इस्तेमाल किया है। ऑलरेडी थोड़ा सा ट्रफल मेरे पास रेडी है, इसलिए मैंने यहाँ पर गनाश बनाने के लिए लगभग 40 ग्राम चॉकलेट लिया है। चॉकलेट को मेल्ट होने के लिए रखने के बाद मैंने यहाँ पर क्रीम को मेजर कर लिया है। इस 250 ग्राम क्रीम से हम cake की फ्रोस्टिंग करेंगे। चॉकलेट मेल्ट होने के बाद मैंने यहाँ पर 40 ग्राम क्रीम को ऐड करके इस तरह से गनाश रेडी कर, ट्रफल रेडी कर लिया है। एडिटिंग की मदद से हम वीडियो को, गनाश की वीडियो को हम प्रॉपर कर सकते थे, पर यहाँ पर मैंने ये बताया है कि चॉकलेट मेल्ट होने तक मैंने उस टाइम में क्रीम को मेजर कर लिया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरह से गनाश हमारा छन्नी और टीन को रह गया था, तो उसी में हमने गर्म पानी को ऐड करके इस तरह से सोकिंग के लिए वाटर बना लिया है। यहाँ पर 250 ग्राम क्रीम में मैंने ट्रफल को ऐड कर लिया है। 300 ग्राम प्रीमिक्स से 7 इंच के टिन में मैंने इस cake को बेक किया था, इसलिए हमें यहाँ पर आसानी से 4 लेयर मिल जाते हैं। अब मैं यहाँ पर cake स्पॉन्ज के इक्वल 4 लेयर कट कर रही हूँ। वीडियो बनाते हुए हम इसी तरह से काम करते हैं, पर एडिटिंग की मदद से वीडियो को आगे पीछे करके हम उन्हें अरेंज कर लेते हैं। और अगर आप भी cake बनाना सीख रहे हैं तो अपने टाइम को मैनेज करते हुए आप भी cake बनाइए। छन्नी और टीन को लगे हुए गनाश पर अगर हम इस तरह से पानी का इस्तेमाल करते हैं तो हमारा गनाश भी वेस्ट नहीं जाता है और सिर्फ प्लेन वाटर से सोखने की बजाय हम अच्छा चॉकलेट वाटर से भी सोख कर लेते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरह से मैंने क्रीम को स्प्रेड करके इस पर ट्रफल को भी मैंने स्प्रेड किया है और इसी तरह हम बाकी के लेयर्स को भी अरेंज करके अपने cake को क्रम कोट कर लेंगे। सभी लेयर्स अरेंज होने के बाद मैंने यहाँ पर बची हुई चॉकलेट क्रीम से क्रम कोट के लिए पतली लेयर देनी होती है, पर मैं यहाँ पर बची हुई जो चॉकलेट क्रीम होती है उसी से एक थिक लेयर दे देती हूँ, जिस वजह से मैं फाइनल फिनिशिंग में ज़्यादा वाइट क्रीम का इस्तेमाल नहीं करती हूँ और cake को प्रॉपर टेस्ट भी आ जाती है।
आप
यहाँ पर देख सकते हैं क्रम कोट में ही मेरा 900 ग्राम cake हो चुका है। फाइनल फिनिशिंग के लिए मैंने 100 ग्राम वाइट क्रीम को बीट कर लिया है और उससे पहले मैं वाइट क्रीम की एक पतली सी लेयर cake पर लगा रही हूँ।
आज हमें दो कलर्स में cake को डेकोरेशन करना है।
ज़्यादा
क्रीम का इस्तेमाल न करते हुए मैंने यहाँ पर शार्प एजेस आने तक वाइट क्रीम से cake को फिनिशिंग कर लिया है। सेकंड कलर हमें ग्रे कलर बनाना है तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ब्लू कलर यानी एक से दो ड्रॉप ब्लू कलर के और चार से पाँच ड्रॉप ब्लैक कलर के ऐड करके इस तरह से ग्रे कलर को बना लिया है। इस ग्रे कलर को मैंने पाइपिंग बैग में फिल करके इस तरह से रैंडमली cake पर लगाया है। cake पर इस तरह से लगाने के बाद हम इसे स्क्रैपर से फिनिशिंग कर रही हूँ। इस तरह से अच्छी तरह से उसे फिनिशिंग करने के बाद मैं यहाँ पर जो अनइवन पार्ट दिख रहा है उसे मैं गोल्डन फ्लेक्स से फिल कर दूँगी। आपके पास अगर गोल्डन फ्लेक्स ना हो तो आप जो गोल्डन डस्ट होती है उसे भी ऑयल में डाइल्यूट करके इस सरफेस पर लगा दे। अगर डस्ट को ऑयल में डाइल्यूट करके लगाना चाहते हैं तो इसके बाद cake को थोड़े देर एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख दे, क्योंकि अगर हम तुरंत लगाते हैं तो वो क्रीम प्रॉपर सेट न होने की वजह से हमारे ब्रश को स्टिक होकर निकलती है। ये मैं खुद के एक्सपीरियंस के साथ कह रही हूँ। कभी कभी जल्दी जल्दी में हमें उस तरह से भी करना होता है। इस तरह से मैंने इन टॉपर्स को गूगल से सर्च करके ग्लॉसी पेपर पर प्रिंट करके लिया है। ये प्रिंट लगभग बीस से तीस रुपए में हमें मिल जाती है। हर किसी को फाउंडेंट cake पसंद नहीं होते तो हम इस तरह से थीम रेडी कर सकते हैं। मैं सेमी फाउंडेंट cake की भी ऑर्डर लेती हूँ, पर अगर कस्टमर को ही पसंद ना हो फाउंडेंट तो हमें इस तरह से बनाकर देना पड़ता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं 970 ग्राम हमारा cake रेडी हो चुका है।
अब मैं यहाँ पर।
बाकी के टॉपर्स को अरेंज कर रही हूँ। अगर 10-20 ग्राम कम या ज़्यादा होता है तो उसको कभी भी हम माइंड नहीं करते या कस्टमर भी माइंड नहीं करता है कि आपने 20 से 30 ग्राम कम दिया है। सिर्फ cake का टेस्ट बेस्ट होना चाहिए जिससे कस्टमर को लगे कि हमारे पैसे कहीं पर वेस्ट नहीं गए। इस इन बातों का ध्यान रखना ज़रूरी होता है। मैं नए नए ट्रेंडिंग cakes की रेसिपी आपके साथ शेयर करती हूँ, पर आप वीडियोस को देखते हैं पर मुझे सपोर्ट नहीं करते। आपकी लाइक he मेरा सपोर्ट है, तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।